चलें आज बनाते हैं बहुत ही झटपट और आसान विलेज स्टाइल आलू के मसाले वाले चावल। हेलो जी एवरीवन, मेरी प्यारी प्यारी व्यूअर्स को मेरा प्यार भरा सलाम। तो आइए देख लेते हैं इन आलू के मसाले वाले चावल को मैंने कैसे बनाया। कुकर में आधा कप ऑयल को गर्म कर लेंगे और यहाँ एक छोटा चम्मच जीरा, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, दस है काली मिर्चें और तीन लिए छोटी इलायची है और एक है तेजपात का पत्ता। अब इन सभी गर्म मसालों को हमें कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेना है। तो ये फ्राई हो चुके हैं। अब एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने बहुत ही बारीक काटा है। अब हाई फ्लेम पर हमें इसे जब तक फ्राई करना है जब तक कि हल्की सी गुलाबी नहीं हो जाती। प्याज हमारी गुलाबी हो चुकी है। अब हम यहाँ पर डाल रहे हैं दो बड़े साइज़ के आलू और आलूओं को डालकर हाई फ्लेम पर हमें दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेना है। तो आलू हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब यहाँ पर डालेंगे कुछ मसाले। इसके हिसाब से नमक, दो छोटे चम्मच है हल्दी, एक छोटा चम्मच चाट मसाला, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी, एक बड़ा चम्मच सौंफ का पाउडर और एक छोटा चम्मच है गरम मसाला। और थोड़ा डाल देंगे पानी और डालेंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर और दो हरी मिर्चें। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद मैं यहाँ पर डालूंगी एक बड़ा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। पेस्ट को डालकर अच्छे से मिला लें इसमें और सभी मसालों को जब तक हमें भूनना है जब तक कि बहुत अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती। मसालों को आप अच्छे से भुना करें वरना तो उनका कच्चा टेस्ट हमारी रेसिपी को ख़राब कर देता है। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ साढ़े तीन कप पानी और यहीं पर लिए मैंने दो कप वाइट राइस जिन्हें मैंने आधे घंटे भिगोया है, इन्हें डाल देंगे। और हाँ, अगर आपके सेला राइस हैं तो उसमें बराबर का पानी डलेगा। अब आप यहाँ पर नमक चख के देख सकती हैं, कम लगे तो डाल सकती हैं। अब हम इसे कवर कर देंगे। कवर करके हाई फ्लेम पर हम इसमें एक सीटी लगाएंगे और जब कुकर खुद ठंडा हो जाएगा उसके बाद आपको दिखाएंगे। तो देखें जब कुकर ठंडा हो गया उसी के बाद मैं इसे खोल रही हूँ और आप देख सकते हैं कितने मज़ेदार से हमारे ये आलू के मसाले वाले चावल बनकर तैयार हैं। तो मेरी ये रेसिपी उन बच्चियों के लिए भी है जो कि पहली बार खाना बना रही हैं, उनसे सही से चावल नहीं बन पाते हैं, चुपक जाते हैं। तो आप मेरे मेथड से बनाएं, आपके चावल कभी भी नहीं चुपकेंगे। अगर आपको ये आलू के मसाले के चावल पसंद आते हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।